आगे चलते अपने घर के स्वयनपार्ग घर के नजदीक में ऐसी ही एक बहुत अच्छे आउशद है तुलसी जैसी ही उसको मैं थोड़ी देर पहले बता रहा था खोरपड, एलोविरा, गुवारपाथा, अद्बुट है यह बहुत बहुत बीमारियों में काम आता है आप इसको भी गंबले में लगा सकते हैं, बहुत आसान है इसका लगना खोरपड का रस हमेशा doctrine किया जाता है तो उसका पत्ता काटेंगे, पत्ता काटते ही रस निकलना शुरू हो जाता है और उसको छील देंगे तो और ज़्यादा रस निकलता है ये रस इकठा करके आप इसको कई तरीके से उप्योग कर सकते है सबसे बड़ा उप्योग इसका है डाइबिटीज में जिनको भी शक्कर की बीमारी है शुगर की बीमारी है उनको ये खोरपड का रस इकठा करना और 4-5 चमज सुबह खाली को एक पीना बहुत अध्वूद काम करता है दूसरा ये खोरपड का रस ऐसे लोगों की सबसे अच्छी दवा है जिनको नपुन सकता है इंपोटेंसी की बीमारी जिनको बहुत है ऐसे सब लोगों को खोरपड का रस बहुत अध्वूद काम करता है आप उनके लिए भी बोल सकते हैं कि 3-4 चमज रोज सुबह इसको पीना तीसरा ये खोरपड का रस उन सब के काम आता है जिनके शरीर में फोड़े बहुत होते हैं फुनसियां बहुत होते है अक्सर आपने देखा है कि गर्मियों के दिन में कई छोटे बच्चे को ऐसे हैं जिनको हमेशा कभी यहां कभी यहां कभी यहां कभी यहां पाओं कहीं हर सब शरीर में फोड़े खुनसी होते रहे हैं इनके लिए भी यह कोर्पर्ट का रस बहुत अधुद बालों में अगर आपको डेंडरफ है खोड़ा जू मैंने कहा इसमें कोर्पर्ट का रस लगाएं तो बहुत अधुद काम करता है बाल आपके बहुत जड़ते हैं बहुत ज़्यादा ठूपते हैं समय से पहले आपको ऐसा लगा रहा है कि बहुत ज़्यादा बाल तूट रहे हैं कारण आपके कुछ समझ में नहीं आ रहा है उसमें भी कोर्पर्ट का रस बहुत अच्छा काम करता है बालों में लगाईए एक तास के लिए छोड़ दीजे फिर बाल धोलीजे एक हफ़ते में एक दिन भी अगर आपने लगाना शुरू किया तो बाल तूटने आपके बंग कर दे आपको ऐसा लगता है कि बाल आपके बहुत हलके हो गए है तो भी आप कॉर्पर्ट का रस उप्योग करिए बाल एकदम अच्छे हो जाए अगर समय से पहले दिना किसी कारण से जेनेटिक प्राब्लम भी नहीं है तो भी किसी को बाल अगर सफेद हो रहा है उनको बोलिया कि कॉर्पर्ट का रस लगाए बाल एकदम काले कर देता है इसी corporate के रस से शरीर के अंग का कोई भी हिस्सा जो सड गया है बहुत खराब एक बीमारी है जिसको अंग्रेजी में गैंगरीन कहते है गैंगरीन और एलोपैथी के किसी भी डॉक्टर के पास इसका कोई गारी गेंगरीन का अगर कोई भी बीमारी आ गया तो एलुपथी का डॉक्टर एकी बात आपको बुलेगा कि शरीर का ये अंग काटके निकाल दो ये सड़ा हुआ शरीर का अंग फिर से ठीक करने की ताकत दुनिया में जिस आउशत में है वो ये ही है कोरपट करस कितना भी खराब अंग सड़ गया हो पाओं में हाच में कहीं भी किसी भी हिस्से में आप कोरपट का रस वहां लगाना शुरू कर दीजिए आट-दस दिन में आप चमतकार देखेंगे अजबुत परिनाम आता है इसी कोरपट के रस का और अच्छा एक उप्योग है जिनको भी रक्त का दूशन हो गया रक्त का दूशन बहुत तरह का होता है जैसे आपके रक्त में एसिडिटी बढ़ दे रक्त में अमलता बढ़ दे और रक्त की अमलता बढ़ने से क्या बीमारियां होती है चर्म रोग सबसे ज़्यादा आते हैं सुराइसिस नाम का एक चर्म रोग है इजियोसिस नाम का एक चर्म रोग है एकजीमा नाम का एक चर्म रोग है ये सारे के सारे चर्म रोग रक्त की अमलता बढ़ने से आते हैं तो ऐसे किसी भी व्यक्ति को आप corporate का रस पिलाना शुरू कर दीजे चर्म रोग ठीक कर देता है और corporate का रस पीने में तो काम आता ही है चर्म रोग है तो उसको बाहर से लगा भी सकते हैं तेल की तरह उसकी मालिश भी कर सकते हैं और जल्दी ठीक कर देता है इसी corporate के रस से आपके शरीर का अंदर के कई रोग ठीक होते हैं जैसे आपको अलसर है अलसर आप समझते हैं पेट में घाव हो गया अलसर है या पैप्टिक अलसर है इसको ठीक करने की ताकत खोरपट के रसमे है तो जो अलसर के पेशेंट है जिनको अलसराइजिस है वो भी इस कोरपट का में एक गमले में जरूर इस को लगाते रखिए यह बहुत कामाता है और एक आखरी विमारी इसकी और बता देता हूं बच्चों से लेकर बढ़ों तक कान में कभी भी दर्द हो जाए कितना भी तेज दर्द हो कान में आप कोर्पट की रसकी एक ठेम डाल दीजे कान में की मिनट लगते हैं धर्द बंद हो कई वार आपने देखा है बच्चों और बढ़ों को एक बीमारी होती है कान में से लस निकलती है उस बीमारी में भी खोर्पट का एक सेम कान में डाल दीजे तीन-चार दिन सतट डालेंगे लस निकलना बंद हो इसी खोर्पट का और कई जर्थ आपको मूह से बहुत बास आती है उडर उठते ही है आपको ऐसा लगता है कि मूसे बद्भू आ रहे हैं आप खोर्पट के रस्कों मूह निकली महले से मतलब मसूनों पर निकली कर लिजे तो मूह से बस आणा बत करा दे अगर आपके मसूरों से खून आता है पायरिया नाम का रोग अक्सर हमारे दातों से खून आता है मसूरों से खून आता है तो कोर्पर्ट के रस को हलके हलके मालिश करिए तीन चार दिन के अंदर ही पायरिया को ठीक करने की शक्तेस में है अदुवुत है ये कोर्पट सबसे जादा भारत में होता है अगर इस कोर्पट का कोई बिजनिस करे तो एक ही साल में कोटि पति हो सकता है इस कोर्पट का रस अमेरिका में एक हजार रुपर लीटर बिखता है एक हजार उपर लीटर गाय के तूप से महना गाय का तूप विटता है 1100 20000 रूपर लीटर खूजार रूपर लीटर बिकता है और यह इतना महना क्यों विटता है क्योंकि दुनिया के دूसरे देशों में यह ज़्यादा होता नहीं लेकिन इसकी डिमांड बहुत है जितनी भी कॉस्मेटिक्स इंडस्ट्रीज है कॉस्मेटिक्स के सामान बनने वाली कमपनिया सब को ये चाहिए अमेरिका और यूरोप में सबसे जादा इसकी बांग है लेकिन वहाँ उपन हो नहीं पाता जादा ज्यादा ये भारत में होता तो अगर आप वास खोड़ा खेत है खेती है तो किनारे किनारे कोर पड लगा दीजे इसको पानी नहीं देना पड़ता इसको खत नहीं देना पड़ता कुछ नहीं देना पड़ता ये अपने से ही बढ़ता रहता है काटते जाईए रस निकालते जाईए पाटली में गरके आप सीदे एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं बारत के बजार में भी बेच सकते हैं बहुत बड़ा बिजनेस है और ऐसा बिजनेस है जिसमें घाटा कुछ नहीं होने वाला मुनाफा ही मुनाफा है इसके दो फाइदे होते हैं अगर शेट के चारो तरफ आप ये खोरपड लगा दें चारो बादू में तो उस पूरे शेट में कोई भी जन्तु नहीं आता तो जन्तु नाता और शदी की जरूरत नहीं और खोरपड बड़ा होने के बाद हजार रूपए लीटर का भाव दे देता है इसको आप रस के रूपना भी बेच सकते हैं डायरिक भी बेच सकते हैं जी रस कैसे निकलता है इसका रस निकालने के लिए एक बहुत छोटी सी मशीन आती है वो मशीन आप अपने घर लगा सकते हैं मशीन से रस निकल सकता है और मशीन नहीं लगाना हो तो हाच से भी रस निकलाता है निकालने का तरीका मैंने बता है इसका पत्ता काटना फिर उसको चाफू से छीलना फिर छोटे छोटे पीस उसके करना और उसको इसमेश करके रस निकलाता है जी मिकसर में निकलाता है क्रेशर आता है इसका एक उसमें भी निकलाता है मिकसर में भी निकलाता तो इसको आप जरूर अपने घर में रखिए कम से कम गंबले में लगा के रखिए ये बहुत तरह के उप्योग में आपको आने वाला है अभी जी काटे रहते हैं इसके पत्ते में काटे रहते हैं छोटे छोटे काटे रहते हैं इसके आगे एक औशबी की माहिती देता हूँ जी इसका रस का कोई एक्सपाइरी डेट नहीं है एक बरस, दो बरस, दस बरस, दीस बरस, पचास बरस कभी भी खराब नहीं होता जैसे गंगाजल खराब नहीं होता वैसे कोर्पर्ट का रस कभी खराब नहीं होता काट की बाटली में भरके कभी भी रख सकते रस कितना लेना तीन से चार चम्मट उत्ना ही परियास्ता